Hello everyone, Revit architecture tutorial में आपका स्वागत है और आज की वीडियो ट्यूटोरियल डे थ्री है। फर्स्ट डे में हमने सीखा था लेवल्स के बारे में और सेकंड डे में हमने सीखा था वॉल्स के बारे में। आज थर्ड डे है, थोड़ा सा और हम ट्यूटोरियल को इम्प्रूव और डिटेल में और क्वालिटी को बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे आर्किटेक्चर Revit में ग्रिड्स की। ग्रिड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और Civil Engineer या आर्किटेक्चर मैकेनिकल इंजीनियर के बहुत सारे सॉफ्टवेयर ऐसे हैं जिन पे ग्रिड पर ही काम होता है। ग्रिड हम ऐसे बोलते हैं, कुछ आपने हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस को देखा होगा इस तरह से एक नेट की तरह। ये ग्रिड जो होती है एक तरीके से फ्रेमवर्क होता है। जैसे कि मुझे एक ट्रायंगल बनाना है तो एक ग्रिड मैंने बनाई है, मेरे पास पॉइंट्स हैं, जॉइंट को सिलेक्ट करने के लिए मैं एक ट्रायंगल बना सकता हूँ इस ग्रिड की हेल्प से। तो ये एक फ्रेमवर्क है, तो ये ग्रिड बहुत इंपॉर्टेंट है। इन ग्रिड्स की कुछ आईडी भी होती हैं, जैसे ये वन, ये टू, ये हो गई थ्री और ये हो गई फोर। इसी तरह यहाँ पे कुछ और आईडी होती है, A B and C and D and E. इस तरह से हमें कोई ग्रिड डिफाइन करनी होती है। तो ये ग्रिड हमेशा जो होती है वैसे तो प्लान के लिए होती है, लेकिन आप किसी भी व्यू में बना सकते हैं ग्रिड को। आप हमने जो लेवल डिसाइड किए थे वो भी एक तरह की ग्रिड है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने न्यू किया और आर्किटेक्चर टेम्पलेट जो मैं पहले बता चुका हूँ ओके कर दिया। ये आ गई हमारी विंडो। अब देखिए यहाँ पे टू लेवल्स पहले से डिफाइन है। मैं फर्स्ट लेवल हमारा सिलेक्ट है और अब हमें ये डायरेक्शंस हैं चार, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ। यहीं पर मुझे इस तरह से कुछ ग्रिड्स बनानी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे एक ग्रिड का आइकन है, ये रहा। इस ग्रिड के आइकन पे हमें क्लिक करना है। क्लिक करते एक पैनल आ जाएगा मॉडिफाई का। मैंने बताया था लास्ट वीडियो में कि किसी भी आइकन पे क्लिक करते हैं उसका मॉडिफाई पैनल आ जाता है, ठीक है। वहाँ से उस ग्रिड को मॉडिफाई या उस ऑप्शन को हम मॉडिफाई कर सकते हैं, उसके लिए ये पूरा आपका पैनल है, ठीक है। तो यहाँ पे चार तरीके की ग्रिड बनाने के लिए दिएंगे। फर्स्ट जो है लाइन है, लाइन से बना। सेकंड आर्क है, थर्ड क्या है आर्क है, डिफरेंट टाइप के आर्क है जिसमें कुछ रेडियस देनी होगी हमें। फोर्थ है ऑफसेट, ऑफसेट से भी हम बना सकते हैं, ठीक है। तो चारों तरीके हम यूज़ करके देखेंगे। सबसे पहले हमने लाइन कमांड लिया और एक यहाँ पे कहीं पर भी क्लिक किया और माउस को ड्रैग करते हुए जितनी लंबी हॉरिजॉन्टल लाइन हमें बनानी है क्लिक कर दिया, ये बन गई है, ठीक है। अच्छा, इसकी जो आईडी है वो वन है, इसको चेंज कर देते हैं इसको कर देते हैं हम ए, ठीक है, ओके। अच्छा, अब इस ग्रिड का कलर जो भी है इसको एडिट करते हैं। यहाँ पे देखिए ग्रिड जो ली हमने, ग्रिड 6.5 mm बबल वाली ग्रिड ली है, तो इसको एडिट करते हैं। मैंने पहले ही भी लास्ट वीडियो में बताया था, जब भी आप एडिट करो तो एक डुप्लीकेट बना लो, जो हमारे सॉफ्टवेयर की डिफ़ॉल्ट चीज़ें वो ख़राब ना हो। तो डुप्लीकेट बनाई मैंने और इसको लिखता हूँ मैं H red, horizontal grid red colour, ठीक है, रेड कलर ले लेते हैं, ओके ओके। अब यहाँ पे हमारा सिलेक्ट है एच रेड ग्रिड, ठीक है। अब हम आर्किटेक्चर टैब में जाते हैं, ग्रिड पे जाते हैं और हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक लाइन बन गई, अब दूसरी लाइन हमें बनानी है तो मुझे क्या करना होगा, देखिए मैं इस कॉर्नर पे लेके माउस को ड्रैग करता हूँ बिना क्लिक किए, और मेरे को बनानी है थ्री मीटर यानी थ्री थाउजेंड, एंटर, और उसके बाद माउस को ड्रैग करते हुए जब यहाँ पे इमेजनरी लाइन है क्लिक कर दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी ग्रिड आईडी भी ऑटोमेटिक हो गई है, ठीक है। इसी तरह से हम लाइन को लेके यहाँ पे ग्रिड बनाते जाएंगे। जब मैंने ग्रिड बनाई तो मुझे लगता है यहाँ पे ग्रिड बबल वाली ही सिलेक्ट थी, ठीक है, बबल वाली सिलेक्ट थी। देखिए मैंने अभी क्या किया, कंट्रोल जेड करता हूँ। जब मैंने सेकंड वाली grid lines बनाई, ये वाली grid lines जब मैंने बनाई तो हमारे यहाँ पे डिफ़ॉल्ट जो grid lines थी वो सिलेक्ट थी, जो हमने बनाई थी एक मॉडिफाई करके एच रेड हॉरिजॉन्टल रेड वाली नहीं थी, तो ब्लैक बन चुकी है। अब मेरे को उसकी प्रॉपर्टीज से मैच करनी है, तो मैं क्या करूँगा, एम एंटर, फिर मैं रेड वाली पे क्लिक करूँगा फिर नीचे वाली पे। अब दोनों की प्रॉपर्टी सेम हो गई, स्कैप बटन दबा दिए, ठीक है। अब मैं आर्किटेक्चर पे जाता हूँ, ग्रिड पे जाता हूँ और ऑफसेट वाली ग्रिड ले लेता हूँ, लाइन वाली आप समझ गए, और यहाँ पे अपनी एच रेड, ठीक है। ऑफसेट लेता हूँ मैं थ्री थाउजेंड की तीन मीटर की बनानी है हमें। और अब माउस जब इस पर ले आऊँगा मैं, ऑफसेट वाली सिलेक्ट है, माउस इस पर ले आ रहा हूँ मैं, तो देखिए थोड़ा सा उस लाइन से नीचे ले आ रहा हूँ तभी नीचे बन रही है। और यहाँ पे हम आराम से क्लिक करेंगे, देखिए सी बनी बन चुकी है। आराम से D E F G H I J K, ये ग्रिड बन चुकी है हमारी, ठीक है। तो ये हॉरिजॉन्टल ग्रिड बन चुकी है। अब हमें बनानी है वर्टिकल ग्रिड लाइक दिस, और यहाँ पे हम आईडी रखेंगे वन टू इस तरह से। तो मैं आर्किटेक्चर पर गया, ग्रिड पर गया और मैंने यहाँ से की एडिट, और यहाँ पे इसकी डुप्लीकेट की, इसको लिखा मैंने V blue, vertical blue B L, ठीक है, और इसका कलर कर दिया मैंने ब्लू।
ठीक है, हॉरिजॉन्टल लाइन VBL select है और मैंने क्या किया, यहाँ पे एक क्लिक किया और हॉरिजॉन्टल लाइन वर्टिकल लाइन बना दी। और इसको जूम करके इसके बबल के पास इसको टाइटल दिया वन, ठीक है, ब्लू वन। अब हमने दोबारा आर्किटेक्चर में जाके ग्रिड में गए, अब ऑफसेट वाला ले लेते हैं और यहाँ पे VBL select है, थ्री थाउजेंड ले लेते हैं और आराम से इसके पास ले आके क्लिक करते हैं। इसी तरह से वन टू थ्री बनती जाएगी। देखिए ये ग्रिड बन चुकी है। अब ये ग्रिड जो है बहुत काफ़ी ये स्पेसिंग है यहाँ पे, बहुत बाहर निकली हुई है। इसको कैसे करें, किसी भी एक grid lines पे क्लिक कीजिए, जूम कीजिए, देखिए आपको एक बबल दिखाई देगा वाइट, इस पर क्लिक करना है और होल्ड करते हुए इसको मूव कराना है। ठीक है, अभी जूम में दिखेगा नहीं, देखिए इस पर क्लिक किया, होल्ड करते हुए इसे हम इतना ले गए जहाँ तक रखना है हमें। इसी तरह दूसरे एंड से भी इसी तरह हम वर्टिकल को भी करेंगे, इसी तरह से यहाँ से। ठीक है, अब ये परफेक्ट grid lines है। ठीक है, अब इसमें एक चीज़ और कर सकते हैं, अब यहाँ पे क्लिक करते हैं जब हम किसी grid lines पे, जब हम किसी grid lines पे क्लिक करते हैं और इस बबल पे क्लिक करेंगे, आप इस लॉक पे इसे अनलॉक कर देंगे या टिक मार्क हटा देंगे तो बबल हट जाएगा। और इसी तरह यहाँ पे अगर टिक मार्क लगाएँगे तो बबल लग जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे जो कंटिन्यूस का मार्क है इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से बबल का जो है आपका साइज इधर से देखिए यहाँ पे दो डुप्लीकेट बन चुकी हैं, डबल नेम आ रहा है। ठीक है, ये इसलिए बन चुकी है कि मेरा माउस जो था वो सिलेक्ट था ऑफसेट वाला और वो क्लिक होने से बन गया। तो मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, अब ठीक है। ठीक है, एस्केप बटन प्रेस कर लेना है आपको, जिससे अब आपका माउस कर्सर नॉर्मल हो जाए। और यहाँ पे क्लिक करके इस पे क्लिक करना है, ए हो गया। ठीक है, इस तरह से इस पे क्लिक करके आप दोनों साइड बबल भी लगा सकते हैं, ट्वेल्व ट्वेल्व। तो ये थी हमारी grid lines, हम कैसे grid lines बनाते हैं और डिफाइन करते हैं। इसमें जो इंपॉर्टेंट बात है वो मैं हमेशा से आपके से कहूँगा कि आप डुप्लीकेट प्रॉपर्टी हमेशा बनाएं अपने टाइटल के साथ, ना कि आप उसी में एडिटिंग करते हैं जो सॉफ्टवेयर की डिफ़ॉल्ट है। Grid lines बहुत इंपॉर्टेंट है जो हमने बनाई है प्लान में, ठीक है। और एलिवेशन का हमने लास्ट डे टू में सीखा था, डे वन में, और वॉल के बारे में, वॉल हम कैसे बनाते हैं वो सीखा था हमने डे वन में, डे टू में सॉरी। वॉल पे क्लिक कर ले, थोड़ी सी वॉल बना ही लेते हैं, ठीक है। वॉल पे क्लिक किया हमने और अगर हम वॉल बनाना चाहते हैं, ये देखिए वॉल एक 200 हंड्रेड एम एम की, तो उस ग्रिड की हेल्प से हम बना सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ क्लिक किया और यहाँ इस जॉइंट पे क्लिक किया, इस जॉइंट पे क्लिक किया, फिर मैं इस तरह से अपने अकॉर्डिंग मैं एक एज्यूम करके एक स्ट्रक्चर बना रहा हूँ ये। और यहाँ पर डिफ़ॉल्ट 8 मीटर सेलेक्ट था, तो हमारी वॉल की हाइट क्या होगी, 8 मीटर। देखें जरा थ्री डी में, ये देखिए 8 मीटर।
अब प्लान में जाते हैं हम लेवल वन में। ऐसा क्यों था? क्योंकि जब हम वॉल बना रहे थे तो यहाँ पे हमारा हाइट थी एट मीटर, उसको हम ठीक कर सकते हैं। थोड़ा सा और बना लेते हैं हम स्ट्रक्चर को। ग्रिड से ये फ़ायदा होता है, तुरंत क्लिक हो जाता है। ये रहा, इसको आप थ्री डी में देख लेते हैं, ये रहा। तो इस तरह से हम ग्रिड लाइन डिफाइन करते हैं। वीडियो छोटी होगी और कुछ ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मतलब ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं था, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैं दोबारा ये बात कहूँगा, इसमें छोटी से छोटी चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो थैंक यू इस वीडियो के लिए। लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना ना भूलें।